नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम jaymukherji है और आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। फेस कैम के जो वीडियोस है वो काफ़ी कम आ गए हैं। बहुत लोग मुझे पूछते हैं, इनफैक्ट मेरे घर के लोग भी मुझे पूछने लगे हैं कि आप फेस कैम वीडियोस क्यों नहीं बना रहे हो। तो ये सब तो बात ठीक है। ये वीडियो का टाइटल देख करके आपको समझ में आ गया होगा कि इस वीडियो में मैं एक बॉक्स को अनबॉक्स करने वाला हूँ। तो वो बॉक्स के अंदर क्या है उसको बताने से पहले, उसको अनबॉक्स करने से मैं ये बता दूं कि इस प्रोडक्ट को परचेस करने के लिए मैं काफ़ी वेट कर रहा था एक्चुअली, और फाइनली जब ये प्रोडक्ट आ गया है तो इसको अनबॉक्स करने में मैंने सोचा कि कोई देर नहीं करेंगे। इसको अनबॉक्स करने से मैं पहले अभी बता दूं कि इस बॉक्स के अंदर एक माइक्रोफोन है और वो माइक्रोफोन है Lewitt का फोर फोर्टी प्योर। ये माइक्रोफोन मंगाने के बहुत सारे रीजंस है, कुछ मैं अभी बताऊंगा और कुछ मैं इस वीडियो के आखिर में बताऊंगा जब अनबॉक्सिंग हो जाएगा। तो सबसे पहला रीजन तो है इसका जो क्लैरिटी है वो नेक्स्ट लेवल है, और मुझे काफ़ी ब्रांड्स के सजेशन आए थे जब मैं माइक्रोफोन खरीदने की सोच रहा। काफ़ी आर्टिस्ट ने मुझे सजेस्ट किया कि आप रोड के माइक्रोफोन्स क्यों नहीं लेते, क्योंकि रोड बहुत ज़्यादा फेमस माइक्रोफोन है। नॉयमन के बारे में किसी को पता हो या ना हो, लेकिन रोड के बारे में ज़रूर पता हो जाए। तो इसका जो पॉपुलैरिटी है वो काफ़ी है, लेकिन पॉपुलैरिटी से क्लैरिटी का कोई संबंध नहीं होता। बहुत सारे ऐसे माइक्रोफोन्स है जो हम और आपको नहीं पता होंगे, लेकिन इस तरह के माइक्रोफोन एग्जिस्ट करते हैं और काफ़ी लोग इसे यूज भी करते हैं और काफ़ी क्लैरिटी भी है इसमें। क्वालिटी की अगर बात करें तो रोड को छोड़ करके मैंने Lewitt का परचेस करने का एक सिंपल सा रीजन था, वो ये है जो मैं आगे अनबॉक्सिंग में भी आपको बताने वाला हूँ। सबसे बड़ा रीजन ये है उसका जो डायफ्राम है वो डायफ्राम काफी बड़ा है, और रोड के जो एंटी माइक्रोफोन आता है जो काफी फेमस है और मुझे काफी लोग बोल रहे थे परचेस करने के लिए, तो एन टी वन ए जो उनका एनिवर्सरी मॉडल है जो आज के तारीख में मिलता है ऑनलाइन या ऑफलाइन, उससे इसका डायफ्राम का साइज बड़ा है। डायफ्राम का साइज जो है वो बहुत ज्यादा मैटर करता है किस तरीके से कितने लेवल का वो क्लैरिटी और ज्यादा से ज्यादा डिटेल्स वो रिकॉर्ड कर सकते। अब ज्यादा से ज्यादा डिटेल्स का मतलब सिंपल है, अगर वो किसी आर्टिस्ट के सामने रख दूं या किसी गिटार के सामने मैं रख दूं तो दोनों में जितने भी डिटेल्स है वो सारे के सारे डिटेल्स वो रिकॉर्ड कर ले अच्छी तरीके। अब डायफ्राम बड़ा होने का के वजह से डायफ्राम बड़ा होने के वजह से वो अच्छे से वो डिटेल्स सारा का सारा वो रिकॉर्ड करता है, और यही सबसे पहला मेरा रीजन था माइक्रोफोन Lewitt फोर फोर्टी परचेस करने का। दूसरा रीजन है कि ये थोड़ा सा मिड बजट है, मैं बजट में भी नहीं बोलूंगा, ये मिड बजट है। और क्योंकि मैं एक ऐसे माइक्रोफोन के बाद इस माइक्रोफोन को परचेस किया हूं जो माइक्रोफोन आज के तारीख में साढ़े पांच से छह हजार रुपए के आसपास में मिलता हो, उस माइक्रोफोन से मैं इस माइक्रोफोन पे आया हूं, इसे परचेस किया हूं, तो मैं इसको मिड बजट ही बोलूंगा। और खास करके ये थोड़ा सा महंगा भी लग सकता है, अपर बजट भी लग सकता है उन लोगों के लिए जो लोग स्टार्ट कर रहे हैं अपने होम स्टूडियो से। होम स्टूडियो से अगर ये चालू कर रहे हो तो जरूरी नहीं है कि पहले बार ही इस तरह के माइक्रोफोन्स आप ले लो। तो आप थोड़ा सा रिसर्च करो, थोड़ा सा आपका जो शुरुआत है पहले आप कंडेंसर माइक्रोफोन से फ्रेंडली हो जाओ और उसके बाद इस माइक्रोफोन का परचेस कर सकते हो। दो रीजन मैंने आपको बता दिया, एक तो जो इसका डायफ्राम का साइज है, दूसरा ये मिड बजट में आ जाता है, और तीसरा जो बात है वो बड़ा सिंपल है। मैं मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से, ये मेरा ओपिनियन है, ये people to people it may vary. मेरा सिंपल सा फंडा है कि इस बजट में ये माइक्रोफोन मुझे अगर मिल रहा है तो इसके साथ भी मैं देखना चाहूंगा कि और भी चीजें एज कॉम्प्लीमेंट्री क्या मिलती है, और बाद में मार्केट में अगर उन चीजों को मैं अलग से परचेस करने जाऊं तो उसका वैल्यू कितना होता है। तो अगर उसका वैल्यू ज्यादा मिलता है और वही चीजें मुझे कॉम्प्लीमेंट्री इस माइक्रोफोन के साथ मिल रहा है तो I think मुझे ऐसा लगता है कि ये एक वैल्यू फॉर मनी ऑप्शन हो सकता है। मेरे लिए तो हुआ है। अब वो चीजें क्या क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, सबसे पहले तो आपको अनबॉक्सिंग में ये देखने को मिलने वाला है। तो सबसे पहले तो इसका साथ में पॉप फिल्टर मिल जाता है हमें, विंड स्क्रीन मिल जाता है, और साथ ही में इसका जो शॉक माउंट है जो अराउंड साढ़े चार से पांच हजार रुपए का ब्लैक कलर का ये जो शॉक माउंट है मिलता है, और नौ साढ़े नौ हजार तक भी जा सकता है अगर ये व्हाइट कलर में आपको परचेस करना। लिंक्स मैं नीचे दे दूंगा, आप बाद में चेक कर सकते हो। स्क्रीन पे अगर हो सके तो मैं ये फोटोज चला दूंगा। अनबॉक्सिंग में अभी आपको ये सारा चीज देखने को मिल जाएगा। तो ये तीन मेन रीजन है जिसके वजह से मैंने ये माइक को चूज किया है। सबसे पहला तो क्लैरिटी, इसका डायफ्राम साइज के वजह से, जो मेरी सबसे बड़ी प्रायोरिटी थी। उसके बाद मिड बजट में आता है, और दूसरा वैल्यू फॉर मनी है क्योंकि ये तीनों चीज इसके साथ मिलता है। और साथ ही में एक कैरी बैग, एक ट्रैवल बैग भी मिलता है जो लेदर का है, बाहर से और अंदर से फरी एक वेलवेट टच वाला बैग मिलता है जिसके अंदर आप माइक्रोफोन को रख करके आप कहीं पे ट्रैवल भी कर सकते हो। तीन मेन रीजंस है। अब उम्मीद करता हूँ ये तीनों रीजंस आपको समझ में आ गए रहेंगे, जिस कारण से आप आए हो इस वीडियो को देखने के लिए। उस वीडियो को अभी हम आगे देखेंगे और वो होगा अनबॉक्सिंग वीडियो। और इसकी अनबॉक्सिंग देखने के बाद आपको पता चल जाएगा कि ये तीनों पॉइंट्स है जो मैंने बताया वो कहीं पे जस्टिफाई करता है या नहीं करता। जल्दी से इसकी अनबॉक्सिंग वीडियो देखेंगे, उसके बाद अनबॉक्सिंग के बाद मैं आपको फिर से मिलूंगा।
और गाइस, तो ये है बॉक्स और इसकी करनी है मुझे अभी अनबॉक्सिंग। वेल um, अब तक आपको पता चल गया होगा कि इसके अंदर क्या है इस बॉक्स के अंदर। uh, तो जल्दी से इसको अनबॉक्स करेंगे। ये देखिए, इस बॉक्स के अंदर ये uh, जो कंपनी ने बॉक्स दिया हुआ है वो है इसके अंदर। तो अब इसको निकालेंगे।
ये देखिए, ये बॉक्स है और ये इसका मेरे ख्याल में फ्रंट साइड है। देखिए, L C T four forty pure experience pure studio sound. ठीक है, आप इसका जो प्लास्टिक है वो इसको निकालेंगे जल्दी से। अब इसको देखना पड़ेगा कि किस तरफ से ये खुलता है, क्योंकि इसकी जो कटिंग है, बॉक्स का जो शेप है वो काफ़ी यूनिक है। ये देखिए, ऑलराइट, सो ये जो बॉक्स है ये कुछ ऐसे खुलता है, सिंपल है। ये देखिए, ठीक है। अब बॉक्स खोलते ही जो है इसको मैं साइड में रख देता हूँ। यहाँ हमें कुछ लिटरेचर्स मिलते हैं और जिसको स्कैन करने के बाद इसका जो quick start sorry quick start guide है वो भी आपको मिल जाएगा यहाँ से। Activate forty eight volts phantom power, जो कंडेंसर माइक्रोफोन्स के लिए ज़रूरत होता है। देखिए, ये एक लेदर पाउच दिया हुआ है, I believe ये लेदर है। इसके अंदर जो है माइक्रोफोन हम लगा सकते हैं और ये कुछ स्टिकर्स है, तो ये यहाँ पे मैंने रख दिया है। अब इसके अंदर जो है असली जो माइक्रोफोन है वो I believe होने वाला है। अच्छा, तो ये कुछ ट्रे जैसा बनाया हुआ है, उसके अंदर इन्होंने रखा हुआ है जो माइक्रोफोन है। ठीक है, तो ये है एक्चुअल अंदर का बॉक्स। ठीक है, ये इनका जो प्रेजेंटेशन है ये बहुत ही अच्छा है, इसमें कोई दो राय नहीं है। हाथ में बैंड मिल रहा है यहाँ पे, Lewitt का ये बैंड है और मेक your self ahead, काफ़ी अच्छा टैगलाइन। तो ये इसको रख देता हूँ मैं। साथ में यहाँ पे कुछ चीज़ें मिली है, अब एक एक करके मैं बता देता हूँ क्या है। ये तो डेफिनेटली जो माइक्रोफोन है वो है यहाँ पे। अब ये जो है ये इसका पॉप फिल्टर है। पॉप फिल्टर का जो प्राइस है वो अलग से लेने जाएंगे तो साढ़े चार से पाँच हज़ार रुपया इसका लग जाता है ब्लैक कलर का। और जो इसका वाइट कलर का पॉप फिल्टर है वो अराउंड मिलता है नौ साढ़े नौ हज़ार का। तो ये हमें मिल रहा है यहाँ पे। शॉक माउंट जो है इसका इसका भी प्राइस लगभग उतना ही है, या फिर मैं शायद शॉक माउंट का प्राइस आपको बता रहा था इसके लिए। तो इसका मैं आपको फिर भी एक बार कंफर्म करके नीचे डिस्क्रिप्शन में या स्क्रीन पे बता दूंगा। तो ये इसका शॉक माउंट है, ये इसके साथ ही मिलता है, ये बहुत अच्छी बात है। और ये इसका पैकेट है, इसको अभी साइड में रखेंगे। और शॉक माउंट इसका जो है काफ़ी मजबूत है, इसके बीच में जो है माइक्रोफोन फिट होने वाला है। अब इसके पास में रखा है ये माइक्रोफोन, तो ये माइक्रोफोन है। तो मुझे लग रहा था एक्चुअली यहाँ पे माइक्रोफोन है, बट ये माइक्रोफोन, इसको मैं बताऊंगा। ये केबल टाई भी मिला है, केबल्स को टाई करने के लिए वेलक्रो वाला, और उनकी ही ब्रांडिंग है। तो माइक मैं खोल के आपको आगे बताता हूँ, उससे पहले मैं एक बार ये बता दूँ आपको। तो ये पॉप फिल्टर है, तो पॉप फिल्टर बहुत अच्छा है। ये मैग्नेटिक पॉप फिल्टर है। अलग से माइक्रोफोन के सामने जो बड़े वाले पॉप फिल्टर्स आते थे उसको लगाने से जो है वो फेस या उसका जो स्क्रीन है वो ढक जाता था, बट इससे वो अभी नहीं होने वाला है। देखिए ये इसका पॉप फिल्टर है, इसको भी अभी साइड में रख दूंगा मैं। ये जो है विंडशील्ड इसका या विंडस्क्रीन क्या बोलते हैं, ये मिला है, उसमें भी Lewitt का ये ब्रांडिंग है। ब्रांडिंग इनकी लगभग से लगभग हर जगह में है। पॉप फिल्टर में भी इनका ब्रांडिंग था, कलर नहीं है, बस ये यहाँ पे दिया हुआ है। L C T fifty P S इसका मेरे ख्याल में मॉडल नंबर होगा इस पॉप फिल्टर का। ठीक है, मैग्नेटिक है, ये मैंने देखा हुआ था यूट्यूब में। शॉक माउंट मैंने बता दिया। अब जो माइक है जिसके वजह से आप इस वीडियो को आप देख रहे हो वो मैं अभी आपको बता दूँ। ये माइक्रोफोन है, इसका जो डायफ्राम है वो यहीं से विजिबल है और वो कितना बड़ा है वो आप देख सकते हो। तो यही जो है एक रीज़न है मैंने रोड को ना चूज़ करते हुए ये चूज़ किया। पी फोर्टी एट कार्डॉइड पीछे लिखा हुआ है यहाँ पे, और फ्रंट में L C T four forty pure L C T की ये ब्रांडिंग है, और यहाँ पे Lewitt लिखा हुआ है, सॉरी ये Lewitt की ब्रांडिंग है, Lewitt का ये लोगो आपको यहाँ पे दिखेगा। अब पता नहीं है ये लिट करता है या नहीं कनेक्शन होने पे, इसे हम बाद में चेक करेंगे जब मैं एक वीडियो अपलोड करूँगा जिसमें इसकी जो टेस्टिंग है वॉइस की, जो इसका जो ऑडियो टेस्ट है वो जब मैं करूँगा तभी उसके बारे में मैं बताऊँ। और इसको मैं बता दूँ ये ऐसे कुछ फिट होने वाला है। देखिए ये ऐसे चले जाता है शॉक माउंट के अंदर, और ये यहाँ से नीचे से फिर ये फिट होगा, इसका जो एक्स एल आर लगने वाला है, और उसके बाद इसे स्टैंड पे फिट करें। स्टैंड पे कैसे फिट करते हैं वो भी मैं एक बार चेक करूंगा, और हो सके तो उसे भी रिकॉर्ड करूँ। तो ये थी इसकी अनबॉक्सिंग। और हाँ, एक और चीज़, ये जो पॉप फिल्टर है वो मैं आपको लगा के बता देता हूँ। बड़ा ही सिंपल है ये, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो इसे ऐसे ही लगाते हैं और इसे शायद से ऐसे फिट करते हैं पहले तो शॉक माउंट में, और उसके बाद इसके ऊपर से जो है लगाते हैं इसको। देखिए तो ये मैग्नेटिक कैसा है वो मैं आपको बता देता हूँ, मैं अभी समझ गया हूँ इसे फिट करने। देखिए ये जो एरिया है, ये एरिया में ये ऐसे करके सेट हो जाता है। तो ये मैग्नेटिक है, ये ऐसे लगाया, जस्ट ये बैठ गया, तो ये कुछ निकलता नहीं है यहाँ से। ठीक है, ये लगा के बिठा दिया। ये इसका ऑल ओवर जो मैकेनिज़्म है वो है। यहाँ से जो है इसकी स्टैंड की फिटिंग होती है वो मैं अभी करूँगा, उसके बाद मैं शायद उसको रिकॉर्ड करके बता दूँ। तो ये थी इसकी अनबॉक्सिंग। और अब वीडियो में आगे बात करते हैं इसको परचेस करने का मेरा रीज़न क्या है, तो मैंने बताया डिटेल में उसके बारे में इसके बात करेंगे।
और सो उम्मीद करता हूँ इसका अनबॉक्सिंग देख करके आपको पता चल गया होगा कि ये वैल्यू फॉर मनी क्यों है, मिड बजट ये क्यों है। और इसके कुछ लिंक्स है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा या पिन कमेंट्स में मैं दे दूंगा, आपको अगर परचेस करना है वहां से आप जरूर परचेस करें, हमारे चैनल को हेल्प हो जाएगा। और आखिर में मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैं शायद वीडियो के पहले भी आपको बता चुका हूँ ये चीज़, मैं आपको बताना चाहूँगा कि ज़रूरी नहीं है कि आप स्टार्ट कर रहे हो तभी ये माइक्रोफोन्स आप ले लीजिए। मैंने भी कुछ साल एक दूसरे ब्रांड का माइक्रोफोन मैंने चलाया, उस पर जो स्किल्स है अपने सेट किए और उसके बाद जो है मैंने ये माइक्रोफोन में इन्वेस्ट किया। और ये माइक्रोफोन में इन्वेस्ट करने का भी एक और सबसे बड़ा रीज़न ये है कि हमारे यहाँ जो आर्टिस्ट आते हैं वो आर्टिस्ट भी चाहते थे कि अपग्रेड करें हम लोग और एक नेक्स्ट लेवल में हम जाए, एक लेवल अप करें, क्योंकि उन्हें भी हम पर पूरा भरोसा है, हमारे काम पर पूरा भरोसा है और वो चाहते भी है कि साथ में वो हमारे साथ लॉन्ग टर्म काम करते रहे। सजेशन सबके मिक्स थे, किसी के रोड के माइक्रोफोन्स का था जैसे मैंने आपको बताया, और जब मैंने उनसे ये डिस्कस किया कि मैं Lewitt का परचेस करने वाला हूँ तो उनके थोड़े से फीलिंग्स जो है मिक्स फीलिंग्स थे। फिर जब भी मैंने उनको डिटेल में डिस्कस करके बताया कि ये माइक्रोफोन लेने का रीज़न ये है, तब जाकर के उनको बात समझ में आई। और उनके कुछ फ्रेंड सर्कल में भी इसका एक निचला वाला वर्जन भी है Lewitt टू फोर्टी, उनके फ्रेंड सर्कल में ऑलरेडी भी ये माइक कोई ना कोई यूज़ कर रहा था, तब जाकर के उनको समझ में आया कि टू फोर्टी में अगर क्लैरिटी दे देता है तो फोर फोर्टी क्या लेवल का होगा। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको ये पता चल गया है कि इस माइक्रोफोन लेने का मेरा रीज़न क्या है, मेरे स्टूडियो में इसे रखने का। कमर्शियली मैं एक स्टूडियो रन कर रहा हूँ। एक और वीडियो मैं बनाना चाहूँगा इसके बाद जिसमें मैं आपको Lewitt फोर फोर्टी का जो ऑडियो टेस्ट है वो मैं दे दूँ आपको। उस ऑडियो टेस्ट से आपको इसकी जो क्लैरिटी है, इसका जो वॉइस का टेक्सचर है, जिस तरह का ये टोन प्रोड्यूस करता है, वो भी आपको पता चल जाएगा। ये वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो गया है, इसके लिए मैं ये ऑडियो टेस्ट है वो अगले एक वीडियो बना करके आपको बताना चाहूँ। सो ये वीडियो अगर आपको पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, चैनल पे अगर आप नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और इस वीडियो को आप अपने फ्रेंड से शेयर ज़रूर करें और ऑडियो टेस्ट का वीडियो भी बहुत जल्दी आ जाए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले ही ऐसे किसी वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।